अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Gulf Information YouTube channel पे। तो साथियों, आज के वीडियो में कतर से सबसे पहली जो खबर दोस्तों आ रही है, strong with with blowing dust forecast for weekend. दोस्तों, कतर के मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से एक बहुत ही बड़ी अनाउंसमेंट की गई है, आप लोगों को सावधान रहने के लिए कहा गया। अब दोस्तों खबर क्या है मैं आपको पूरा बताता हूं। दोस्तों मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से ये कहा गया कि इस हफ्ते पूरा वीकेंड आपको स्ट्रांग विंड, काफ़ी जगहों पे तेज हवाएं, उसके साथ साथ डस्ट यानी दोस्तों धूल वगैरह उड़ने की पूरी संभावना है। तो आप लोग यदि ड्राइविंग सेक्टर पे हो, गाड़ियां वगैरह चलाते हो भाई, तो बिल्कुल थोड़ा संभल के चलाइएगा, क्योंकि धूल उड़-, उड़ने की वजह से दुर्घटना वगैरह हो सकती हैं और हवाएं भी काफ़ी तेज़ चलेगी, थोड़ा आपको संभल के लिए चलाने के लिए कहा गया है। तो ऑफिशियली दोस्तों ये कतर के मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के तरफ से अनाउंसमेंट की गई। अगली जो अपडेट आ रही दोस्तों वो आ रही है पब्लिक अथॉरिटी ऑफ अशगाल की तरफ से। खबर क्या है, temporary partial closure of two road starting today. दोस्तों दो रास्ते को कतर में बंद किया जा रहा है, यानी टेम्पोररी पार्शियल क्लोज किया जा रहा है। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो, मैंने रास्ते का नाम बता दे रहा हूँ, म्यूजियम इंटरचेंज अल रुफाफा इंटरचेंज तक ये बंद रहेगा। उसके साथ साथ सी रिंग रोड और सर्क इंटरसेक्शन और रास अबू अभर रोड जो है, इन सभी रास्तों को दोस्तों बंद किया जाएगा, क्योंकि मेंटेनेंस वगैरह का कुछ काम है जिसके वजह से ये निर्णय लिया गया। तो भाइयों आप लोग यदि इस रास्ते से गुजरते हो या फिर आपके जानने वाला पहचानने वाला कोई गुजरता हो तो उनको ये मैसेज दोस्तों इत्तला कर दीजिएगा, क्योंकि भाई देखिए फिर वहाँ पे जाने के बाद घूम फिर के आना पड़ेगा। तो टेम्पोररी फिलहाल बंद है, कितने दिनों के लिए बंद होगा इस पर कोई अपडेट्स नहीं है दोस्तों। जैसे कोई अपडेट्स आएगा मैं आप तक शेयर कर दूंगा। अगली जो अपडेट आ रही है, registration for winter campaigning season to open on fifteen October. भाइयों यदि आप कतरी कतर में हो और अच्छे खासे पैसे कमाते हो तो आपको पता ही होगा कि हर साल वहां पे विंटर एक कैंपेन सीजन होता है, तो उसका रजिस्ट्रेशन जो है वो स्टार्ट हो चुका है, सॉरी मतलब पंद्रह अक्टूबर से स्टार्ट होने वाला है। तो यदि आप लोग इसका रजिस्ट्रेशन वगैरह कराना चाहते हो तो ministry of environment climate change की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया है कि पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस से इसका रजिस्ट्रेशन वगैरह स्टार्ट होगा। तो यदि आप लोग इससे इच्छुक हो, ये सब चीज़ें करना पसंद करते हो, कैंपेनिंग वगैरह करना पसंद करते हो, तो भाई आप जाकर रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए। अब जाहिर सी बात है दोस्तों, जो लेबर तबके के मेरे भाई जो होंगे वो तो करवाएंगे नहीं, और जो वाइट कॉलर वाले होंगे वही कुछ लोग जाते होंगे। तो भाई आप लोग कराना चाहते हो तो करवा सकते हो। अगली जो खबर दोस्तों वाली साथी यदि पाकिस्तान से हो तो आपके लिए थोड़ी बुरी खबर ये हो सकती है। भाई पाकिस्तान का हालत बहुत ही ख़राब है, आप लोग जान ही रहे होंगे। पाकिस्तान में दोस्तों इमरान जो इमरान खान है उनको रिलीज़ करने की दोस्तों बात चल रही थी, जिसके वजह से हज़ारों की तादाद में लोग वहाँ पे रैलियां निकाल रहे हैं। दोस्तों कुछ लोग जो है इमरान खान के समर्थन करते हैं वहाँ पे, और कुछ लोग जो है वो इमरान खान को समर्थन नहीं करते हैं। तो इसी को लेकर दोस्तों वहाँ पे रैलियां वगैरह निकाली जा रही है। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो वहाँ पे पुलिस की तरफ से फायरिंग वगैरह भी की गई, जिसके बाद गैस फायरिंग जिसे कहा जाता है, काफ़ी लोग दोस्तों इस पर ये भी हुए हैं। तो ये कुछ खबरें थी, अपडेट्स थी जो कि कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।